भगवान राम का वनवास काल में माता सबरी से भेंट हुई थी। जनश्रुतियों के अनुसार वह जगह Shivrinarayan है। यहीं पर माता सबरी ने राम लक्ष्मण को जूठे बैर खिलाए थे। बिलासपुर से पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर जांजगीर जिले में स्थित महानदी, शिवनाथ व जोक नदी के संगम पर स्थित है Shivrinarayan dham. यहाँ पर नर नारायण मंदिर, केशव नारायण मंदिर, चंद्रचूड़ मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, माता सबरी का मंदिर, खरौद का लक्ष्मणेश्वर मंदिर, ईंटों से बना Andaldev mandir, इसके अलावा कई छोटे बड़े मंदिर हैं। Chhattisgarh ram vangaman path का ये एपिसोड नंबर थ्री है। इससे पहले भी हम दो वीडियो बनाए हैं, वो वीडियो आप जरूर देखें। Shivrinarayan के संबंध में जनश्रुति है कि भगवान राम वनवास काल में मांड नदी के तट से होते हुए चंद्रपुर पहुँचे व चंद्रपुर से होते हुए Shivrinarayan महानदी के संगम के पास पहुँचे थे। महानदी के संगम के पास मतंग ऋषि का आश्रम था। यहाँ पर भगवान राम कुछ समय व्यतीत किए थे। Shivrinarayan से लगा हुआ खरौद में लक्ष्मणेश्वर महादेव का भव्य मंदिर है। यहाँ पर भगवान राम पूजा अर्चना कर अभिषेक किए थे। मंदिर की दीवारों पर वनवास काल के समय की कई सारी घटनाओं को चित्रांकित करके दिखाया गया है। तो चलिए जान लेते हैं Shivrinarayan के कुछ प्रमुख मंदिरों के बारे में। पहला है Swari मंदिर। यह खरौद में स्थित है। यह वैष्णव मंदिर है। महिषासुर मर्दिनी को समर्पित है यह मंदिर। गांव वाले इसे सौरी देवी कहते हैं। दूसरा है Andaldev mandir. लक्ष्मण मंदिर के बाद दूसरा ईंटों से बना बेहद ही खूबसूरत व अद्वितीय मंदिर है। मंदिर के प्रवेश द्वार में गंगा यमुना स्वागत करते हुए यहाँ पर खड़ी हुई हैं। शिव, पार्वती, ब्रह्मा, विष्णु की मूर्तियाँ भी अंकित किया गया है। लक्ष्मण मंदिर के बाद दूसरा सबसे बेहद ही खूबसूरत मंदिर है। मैं सोचता था Chhattisgarh में केवल लक्ष्मण मंदिर ही ईंटों से बना है, पर यह दूसरा मंदिर मैंने देखा जो ईंटों से बना है। तीसरे नंबर में है खरौद में स्थित Lasmaneshwar mahadev का मंदिर। इसे Chhattisgarh का काशी भी कहते हैं। यह मंदिर बहुत ही प्राचीन मंदिर है। यहाँ पर भगवान राम वनवास काल में आए थे, ऐसा साक्ष्य मिलता है। कई जनश्रुतियाँ मिलती हैं। यह मंदिर सोलह पिलर में बना हुआ है। यहाँ के पिलर पे और दीवारों में वनवास काल की कई घटनाएं अंकित किया गया है। यहाँ पर यहाँ पर दो शिलालेख भी मिला है। गर्भगृह के द्वार पर यहाँ पर गंगा यमुना की मूर्तियाँ हैं। तो चलिए आपको लेकर चलते हैं अंदर। यहाँ पर लक्ष्मणेश्वर महादेव स्वयं प्रकट हुए हैं। बताते हैं इस शिवलिंग में सवा लाख छिद्र है। इस शिवलिंग में जितना भी जल डालते हैं वो अंदर चला जाता है। बताते हैं यहाँ का पानी पाताल लोक तक जाता है।
चौथे नंबर पे है Shivrinarayan dham. यह नगर भी प्रयाग जितना ही पुराना है, इसलिए इसे तीर्थराज प्रयाग भी कहा जाता है। यहाँ की प्राचीनता और वैभव दूर दूर तक फैली हुई है। Shivrinarayan मंदिर महानदी के तट पर स्थित है और महानदी का वर्णन पुराणों में भी मिलता है। महानदी को चित्रोपला, शिवनाथ को शिवा व जोग को पलासनी नदी कहा जाता था। यहीं नदी के तट पर मतंग ऋषि का आश्रम था। मतंग ऋषि के गुरुकुल में माता सबरी ज्ञान अर्जन करती थी और वृद्ध अवस्था तक यहीं रही। भगवान राम जब वनवास काल में आए थे तो माता ने उन्हें बैर खिलाया था। माता जिस पत्ते से बेर रख कर खिलाई थी वह वट वृक्ष आज भी दोने के आकार में यहाँ पर मिलता है। चलिए आपको लेकर चलते हैं मंदिर परिसर के अंदर। यहाँ पर कई छोटे बड़े मंदिर हैं। यहाँ का सबसे पुराना मंदिर चंद्रचूड़ महादेव मंदिर है। मंदिर से लगा हुआ यहाँ पर सबरी माता का मंदिर है। यह मंदिर की दीवारों में शिल्पांकित कला आकृतियाँ अद्वितीय अद्भुत है। मंदिर की दीवारों में बहुत ही छोटे छोटी मूर्तियाँ और कलाकृतियाँ बनाई गई है। बहुत ही सुंदर ढंग से नक्काशी किया गया है। मुझे हमेशा से आश्चर्य होता है कि किस औजार से इन्हें बनाया होगा, कितने उन्नत कारीगर रहे होंगे। मुझे बहुत खुशी होती है इन मंदिरों को देखकर। मंदिर के गर्भगृह में सबरी माता का मूर्ति है।
तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारा मंदिर है और रियल में यह Shivrinarayan dham है। यहाँ पे हर भगवान के दर्शन होते हैं। आपको यहाँ आने के बाद एक अलग ही अनुभव होगा। तो दोस्तों अगर जब भी टाइम मिलता है Shivrinarayan आइए, घूमिए। रामचंद्र जी का चरण पादुका है।
Shivrinarayan dham का सबसे मुख्य मंदिर नर नारायण मंदिर है। इसे शरभवंशी काल में पाँचवीं से छठवीं ईस्वी का होने का संकेत मिलता है। मंदिर के गर्भगृह में भगवान नर नारायण की सुंदर प्रतिमा है। मंदिर के द्वार पर गंगा यमुना देवी नदी की प्रतिमा व विष्णु के दशा अवतार का शिल्पांकन इस मंदिर की भव्यता को बढ़ाती है।
Shivrinarayan के हम नर नारायण मंदिर में आ चुके हैं, तो चलिए आपको दर्शन कराते हैं।
मंदिर की दीवारों में द्वारपाल, हनुमान जी, गणेश जी, नारद जी और कई मूर्तियां बनी हुई हैं। वह गर्भगृह का प्रवेश द्वार का शिल्पांकित कलाकृतियां बेहद ही सुंदर, अद्वितीय व अद्भुत है। मंदिर के गर्भगृह में भगवान नारायण की सुंदर प्रतिमा है।
मंदिर की शिल्पकारी व नक्काशी मुझे हमेशा से आश्चर्यचकित करती रही है। यहाँ के जो स्तंभ है यह जालीनुमा बना हुआ है और जालीनुमा स्तंभ में बहुत ही छोटी-छोटी मूर्तियाँ बनाई गई है। घोड़े बनाए गए हैं, हाथी बनाया गया है, जो बहुत ही बारीकी से बनाया गया है। इसे बनाने वाले कारीगर बहुत ही कुशल रहे होंगे। आप देख सकते हैं अंदर जो है पूरा खोखला है, जो सर्प के अंदर वाला जो भाग है वो पूरा खोखला है। तो बहुत ही सुंदर मूर्तियां जो है बनाई गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कन्या सर्प है और स्तंभ के बीच में कलश है। यहाँ पर जालीनुमा स्तंभ है। यहाँ पे भी कई सारी छोटी-छोटी मूर्तियाँ बनी हुई हैं और यह पूरा स्तंभ अंदर से खोखला है। अंदर से पत्थर कैसे निकाला गया होगा यह सोचने वाली बात है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं इस पर डिटेल वीडियो बने तो मुझे कमेंट करके बताएं, मैं जल्द ही इस पर डिटेल वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों माघ पूर्णिमा में यहाँ पर Chhattisgarh का सबसे बड़ा मेला लगता है, तो वहाँ पे भी आप घूमने आ सकते हैं।
Shivrinarayan मंदिर का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के बीच, अपने फैमिली के बीच। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, जय Chhattisgarh, जय हिंद।